अज़ा आलेकूल कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद है आप सभी लोग खेरियों से होगे आप सभी का हमारे यूटिब चैनल पर स्वागा जाए आज हम बना रहे हैं चिकन पॉपकॉर्ण केप्सी स्टाइल जो बहुत मज़े के होंगे आप जाके बाहर खाते हैं तो अब आप घर पर बनेगे आतानी से तो चलिए देखते हैं कैसे बन के पूप यह 500 गिनाम बोनलेस हैं इसके हमने इस तरह से क्यूप्स कटवा लिये हैं और इसके पीस छोटे-छोटे रखना क्योंकि हम चिकन पॉपकॉर्ण बना रहे हैं तो चलिए इसको मेरिनेट करते हैं एक टीजपून नवक डालेंगे एक टीजपून शकर डालेंगे एक टीजपून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे हाफ टीजपून काली मिर्च का प एक टीस्पून गार्लिक पाउडर एक टीस्पून जिंजर पाउडर अच्छा आप जिंजर गार्लिक पाउडर अगर आपके पास नहीं है तो आप पेस्ट डाल सकते हैं और अनियन पाउडर नहीं है तो आप उसको स्किप कर दीजेगा अब हम इसमें एक अंड़ डालेंगे तो चलिए हम इसको अच्छे से मिलाएंगे तो हमने अच्छे से मिला दिया है अब हम इसको आदे घंटे के लिए रखेंगे मेरिनेट करके तो चलिए आदे गंटे की इसको रख देते और आदे गंटे बाद आप से फिन मिलते तो ये दो कप हम मैदा लेंगे मैदा लेने में कंजूसी नहीं करिएगा क्योंकि मैदे में हमें कोड करना है और पॉण को एक कप पॉण फ्लाइब लेंगे इक टीज्पूनहीसमें गाघलिक पॉडर डालेंगेगे एक टीज्पून अन्यंप पॉडर एक टीज्पन्बशness प पॉडर आछ आप चिली पॉडर भी डाल सकते हैं और अगर गार्लिक जिंजर पॉडर नहीं ऊफ अप मत डालिए अब हम इसमें बहुत जिल्ड पानी डालेंगे तो देखिए चिकन को रखे वे आदा गुंटा हो गया है और हमारी सारी तैयारी भी हो गई है तो चलिए अब फिराई करते हैं इसको तो हम इसका एक एक पीस निकालेंगे और इसमें डालेंगे अब हम इसमें बहुत अच्छे सा कोट करेंगे अब हम इसमें बहुत अच्छे सा कोट करेंगे अब पाने में टिप करेंगे फिर मेदे में डालेंगे खिर में बांगे चैले में अजसे करेंगे इसकू य८ इसकू । युू सब्सका नसे करेंगे जाएंगे तेल हमने गरम होने के लिए रख दिया तो और हमने इसको मीडियम गैस पे गरम किया है क्योंकि इसको बहुत जादा नहीं हाई गैस पे नहीं गरम करना बस मीडियम पे गरम करना और मीडियम पे ही फ्राई करना तो देखिए, दो मिनाट हो गए है, अब हम इसकी साइट को चेंज कर देंगे तो देखिए, केफसी स्टाइल चिकन पॉक्कॉन तयार हो गया है, यह बड़ा मज़ेदार सा बना है, तो इसको जरूर बना के ट्राई कीज़ेगा, और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है, तो लाइक जरूर कीज़ेगा, मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा, अब हम आपको एक पीस तोड़के दिखाएंगे, यह देखिए, इसके गलने पकने की पहचान यह होती है, यह अंदर से एक दम वाइट हो जाता है,